घर में कई ऐसी वस्तुएँ मौजूद होती हैं जो आपके घर के वातावरण को सकारात्मक बनाने के साथ वास्तु दोषों से भी मुक्त करती हैं। इनके सही इस्तेमाल से आपके घर में सदैव समृद्धि बनी रहती है। नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप सभी? उम्मीद करती हूँ स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे। दोस्तों, मैं वीना गौतम, एस्ट्रोलॉजर, वास्तु कंसल्टेंट और रेकी मास्टर, आप सभी का मेरे चैनल veenajikiremedies में स्वागत है। अगर पहली बार आए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि वीडियो की नोटिफिकेशन समय समय पर आपको मिलती रहे। तो चलिए चलते हैं वीडियो की तरफ। आज मैं शेयर करने वाली हूँ आप सभी से घर की ऐसी कौन सी जगह है जहाँ पर कपूर का टुकड़ा रखने से धन से आपकी तिजोरी भरी रहेगी। दोस्तों, वास्तुशास्त्र के एक ऐसा प्राचीन विज्ञान है जो घर की सुख समृद्धि को बढ़ावा देता है। यह आपके आसपास के वातावरण में कल्याण और समृद्धि को बढ़ावा देने के लिए बहुत महत्वपूर्ण माना जाता है। ऐसे ही कुछ वास्तु उपाय को घर के लिए कारगर माना जाता है और उनके इस्तेमाल से घर की खुशहाली सदैव बनी रहती है। वास्तु के कुछ विशेष उपायों में से एक है कपूर का उपाय। ये एक ऐसी सामग्री है जो घर के वातावरण को शुद्ध बनाए रखने में मदद करती है। दोस्तों, यदि आप घर में नियमित रूप से कपूर जलाते हैं तो आपके घर की नकारात्मक ऊर्जा दूर हो जाती है। कपूर में शुद्धिकरण के गुण मौजूद होते हैं जो जीवन को कई तरह से प्रभावित करते हैं। वास्तु की माने तो घर के कुछ विशेष स्थानों पर यदि आप कपूर रखते हैं तो आपके घर की आर्थिक स्थिति भी अच्छी बनी रहती है और घर में धन का प्रभाव बना रहता है। तो वीडियो में बताऊंगी कि किस जगह पे कपूर रखना चाहिए जो आपके लिए शुभ हो सकता है। दोस्तों, घर के पूजा स्थान पर कपूर रखना सबसे ज़्यादा महत्वपूर्ण माना जाता है। ये स्थान पूरे घर के लिए ऊर्जा का केंद्र होता है और इस जगह कपूर रखने से ऊर्जा पूरे घर में फैलती है, जिससे घर का वातावरण शुद्ध होता है। कपूर को किसी भी पूजा पाठ के लिए एक मुख्य सामग्री के रूप में देखा जाता है और मान्यता है कि यदि आप पूजन के दौरान कपूर जलाते हैं तो घर का वातावरण शुद्ध होता है और परिवार के सभी लोगों को मानसिक शांति मिलती है और ये उपाय जीवन में धन के मार्ग खोलने में मदद करता है। दोस्तों, सुख समृद्धि के लिए बेडरूम में भी आपको कपूर का टुकड़ा रखना चाहिए। आपके घर का बेडरूम वह स्थान माना जाता है जो शांति और ताजगी से भरपूर होना चाहिए। यदि आप इस स्थान पर कपूर का एक टुकड़ा रखते हैं तो ये मानसिक शांति प्रदान करने में मदद करता है आपकी और अच्छी नींद को बढ़ावा देता है। दोस्तों, यही नहीं, इसकी खुशबू एक सकारात्मक वातावरण को बढ़ावा देती है जिससे मानसिक शांति मिलती है। मुख्य रूप से यह आप शादीशुदा जोड़े के सोने के कमरे में कपूर रख सकते हैं तो ये दोनों के आपसी रिश्तों को मजबूत करने में मदद करता है।
ऐसा माना जाता है कि यदि आप तकिए के नीचे या बिस्तर के पास कपूर का टुकड़ा रखती हैं तो आपको अच्छी नींद मिलने के साथ तनाव और चिंता को कम करने में मदद मिलती है। अगर आपके घर में आर्थिक तंगी है तो धन लाभ के लिए घर की तिजोरी में भी आपको कपूर का टुकड़ा रखना चाहिए। हर कोई धन के मार्ग खोलने के लिए उपाय खोजता है, लेकिन कई बार बिना वजह ही धन हानि होने लगती है। ऐसे में अगर आप कपूर का छोटा सा उपाय आजमाती हैं तो ये आपके जीवन में आर्थिक स्थिति को ठीक रखने में मदद करता है। दोस्तों, इसके लिए आप एक कपूर के छोटे टुकड़े को घर की तिजोरी के भीतर रखें। इससे आपके लिए धन के योग बनते हैं और पैसा व्यर्थ की जगह में खर्च होना बंद हो जाता है। यदि आप जेब में कपूर का एक टुकड़ा रखें तब भी ये आपके लिए धन का योग बनाता है। घर के मुख्य द्वार पे भी आप कपूर का टुकड़ा रख रखें। आपके घर का प्रवेश द्वार वह स्थान है जहाँ सकारात्मक और नकारात्मक दोनों तरह की ऊर्जाएँ प्रवेश करती हैं। यदि आप इस स्थान पर कपूर का टुकड़ा रखते हैं तो आपके घर के भीतर ऊर्जा के प्रभाव को बनने रखने में मदद करता है। प्रवेश द्वार के पास कपूर रखने से नकारात्मक ऊर्जा और बुरी शक्तियाँ दूर रहती हैं, जिससे आपके घर में केवल सकारात्मक का ही प्रवेश हो सकता है होता है। कपूर आपके आसपास की हवा को शुद्ध करता है और आपके घर में प्रवेश करने वाले किसी भी व्यक्ति के लिए सकारात्मक माहौल बनाता है। इससे घर में प्रवेश द्वार से माता लक्ष्मी का आगमन होता है, इसलिए इस स्थान पर कपूर रखने से धन के योग बनते हैं। दोस्तों, घर में रसोई में आप इसको भी रख सकते हैं। यदि वास्तु की माने तो घर के रसोई में अगर आप कपूर का एक टुकड़ा रखते हैं तो ये कई तरह से लाभदायक माना जाता है। कपूर से वातावरण सकारात्मक करने में मदद मिलती है और यदि हम वस्तु की वास्तु की माने तो कपूर किचन में आने वाले कीटों से भी सुरक्षा करता है। इसे किचन में रखने से कभी भी अन्न धन की कमी नहीं होती है। अन्न धन से आपका घर जो है भरा रहेगा, किचन भरा रहेगा। यदि आप वास्तु के नियमों के अनुसार घर की विशेष जगहों पर कपूर रखते हैं तो आपके जीवन में समृद्धि के साथ धन के योग भी बन सकते हैं। यह घर के वास्तु दोषों से मुक्त रखने में भी मदद करता है। वास्तुशास्त्र के अनुसार पूजा घर में कपूर का जलाना बेहद शुभ होता है। दरअसल यह स्थान पूरे घर के लिए ऊर्जा का केंद्र होता है। ऐसे में इस स्थान पर कपूर जलाने से सकारात्मक ऊर्जा का प्रभाव पूरे घर में होता है, जिसके घर की नकारात्मक ऊर्जा नष्ट हो जाती है। साथ ही माँ लक्ष्मी घर में वास करती हैं, जिसके आर्थिक स्थिति क्रमशः सुदृढ़ होती चली जाती है। दोस्तों, यदि आप वास्तु के नियमों के अनुसार घर की विशेष जगहों पर कपूर रखते हैं तो आपके जीवन में समृद्धि के साथ धन के योग भी बनने लगते हैं। यह घर को वास्तु दोषों से मुक्त कर रखने में भी मदद करता है। दोस्तों, पितृदोष या राहु केतु का प्रभाव दूर करने के लिए रोजाना घर में कपूर जलाएं।
लाभ होगा। आकस्मिक दुर्घटना से बचने के लिए शाम को पूजा के दौरान हनुमान चालीसा का पाठ करें और इसके बाद कपूर से आरती करें। जिस घर में नित्य नियम से सुबह और शाम कपूर जलाया जाता है, उस घर में कभी भी किसी प्रकार की आकस्मिक घटना और दुर्घटना नहीं होती है। यदि भाग्य चमकाना चाहते हैं तो नहाते समय पानी में कपूर के तेल की कुछ बूंदें को डालकर नहाएं। उस इस उपाय को करने से शरीर को सकारात्मक ऊर्जा से मिलेगी ही, आपका भाग्य भी चमकेगा। दोस्तों, ये वीडियो यहीं तक थी। मुझे उम्मीद है आपको पसंद आई होगी। अगर पसंद आई हो तो प्लीज़ लाइक शेयर सब्सक्राइब करें ताकि वीडियो की नोटिफिकेशन समय समय पर आपको मिलती रहे। मिलते हैं अगली वीडियो में। Thank you.